Hello everyone, JE classes Meerut परिवार में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, जिस घड़ी का आपको इंतजार था वो घड़ी खत्म हो चुकी है और SSCJE 2020 पेपर फर्स्ट का रिजल्ट आउट हो चुका है। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आपकी कट ऑफ कितनी गई है, आपके जो मार्क्स हैं, जो क्वालिफाइंग एंड नॉन क्वालिफाइंग दोनों स्टूडेंट के आपके मार्क्स कब तक अपलोड होने वाले हैं और पेपर सेकंड की जो एग्जामिनेशन की डेट है इसके बारे में भी संपूर्ण जानकारी आपको देने वाला हूं। बस जल्दी से फटाफट अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर कर दीजिए और जो भी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस वीडियो को जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक कीजिएगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं, JE CLASSES Meerut परिवार पिछले चार वर्षों से SSC JE, UPPCLJE, UPSSSC JE की तैयारी करा रहा है। चार वर्षों के बाद हमारे स्टूडेंट से काफी स्टूडेंट को सिलेक्शन भी हुआ है। हमारे यहाँ हिंदी इंग्लिश दोनों माध्यम में रिवाइज स्टडी मटेरियल मिलेगा, ऑनलाइन ऑफलाइन टेस्ट सीरीज मिलते, मिलती है और डाउट क्लियर सेशन और हॉस्टल सुविधा भी उपलब्ध है। चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर। देखिए, आप सभी फ्रंट पर देख पा रहे होंगे कि SSCJE ने जो हमारा जूनियर इंजीनियर का civil mechanical electrical and quantity surveying examination 2020 का जो रिजल्ट है हमारे पेपर फर्स्ट का वो डिक्लेयर कर दिया है। यानी आज 30 जून है, अब से कुछ ही समय पहले ये रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है। तो आप सभी यहाँ ध्यान से देखेंगे कि SSCJE प्री का जो हमारा एग्जाम हुआ था वो 22 मार्च 2021 से 24 मार्च 2021 को डिफरेंट डिफरेंट सेंटर्स पर हमारा ऑल इंडिया हुआ था। इसके बाद जो हमारे पेपर फर्स्ट जो मेन चीज है, जो आपका पेपर फर्स्ट हुआ था उसकी जो फाइनल आपकी जो क्वालिफाइंग आपको करना होगा वो किस पर आधार पर करना होगा, जो आपके मार्क्स स्कोर आपने किए हैं रॉ स्कोर यानी कि रॉ स्कोर, उसके बाद आपके जो मार्क्स है वो नॉर्मलाइजेशन होंगे। कब? जो कमीशन ने आपके 7 फरवरी 2019 को अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया था, उसी के आधार पर आपके मार्क्स नॉर्मलाइजेशन होंगे। नॉर्मलाइजेशन होने के बाद, या आप नीचे देख रहे हैं नॉर्मलाइजेशन मार्क्स होने के बाद आपके वही मार्क्स जो आपका रिजल्ट तय करेंगे, यानी आपको जो क्वालिफाई करेंगे पेपर सेकंड के लिए या नेक्स्ट स्टेज के लिए कौन से मार्क्स होंगे, वो होंगे नॉर्मलाइजेशन मार्क्स। नॉर्मलाइजेशन मार्क्स के बाद ही आप नेक्स्ट स्टेज के लिए क्वालिफाई करेंगे। सबसे मेन जो पॉइंट है वो क्या है कि आपके लिए जो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो बोर्ड ने तय किए थे वो क्या है कि जो हमारे पेपर फर्स्ट के लिए जो अनरिजर्व कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उनके लिए 30% या 60 नंबर, जो हमारे ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट हैं उनके लिए आपको 50 number, OBC and EWS economically weaker section, और जो हमारे अदर कैटेगरी कोई भी बची उनके लिए 20% यानी कि 40 मार्क्स लाने आपको जरूरी हैं। अगर इससे मार्क्स हमारे कम आते हैं तो हम क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे। लेकिन आप सभी जानते हैं कि हमारी इससे ज्यादा तो कट ऑफ ही चली जाती है, तो मिनिमम क्राइटेरिया तो सभी पार कर देते हैं। सबसे पहले हम देखने वाले हैं कि civil इंजीनियरिंग की कट ऑफ क्या गई हुई है।
अनरिजर्व कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो 120 पॉइंट समथिंग है। इसके बाद हम ओबीएस की बात करेंगे, ओबीसी की बात करेंगे। ओबीसी की 114 पॉइंट समथिंग है और ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो हमारे ओबीएस कैटेगरी से, सॉरी ओबीसी कैटेगरी से भी कम गई है 108 पॉइंट समथिंग पर। और जो एससी एसटी की है वो अप्रोक्सीमेट सेम ही गई है, 99 पॉइंट समथिंग सेम है दोनों की कट ऑफ हमारी। इसके साथ साथ जो हमारे OH वाले कैंडिडेट हैं उनकी 79 पॉइंट समथिंग और HH वाले कैंडिडेट की 48 पॉइंट समथिंग। टोटल हमारे 3826 ऑल कैटेगरी स्टूडेंट, चाहे वो एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो, अनरिजर्व हो या OH हो या हमारे HH हो, सभी के मिलाकर 3826 स्टूडेंट को लिया गया है पेपर सेकंड के एग्जामिनेशन देने के लिए, जो हमारे शॉर्टलिस्ट स्टूडेंट किए गए हैं। अब हम इसके साथ mechanical की भी कट ऑफ देख लेते हैं और electrical की। देखिए अनरिजर्व कैटेगरी की civil की कैटेगरी से ज्यादा कट ऑफ है 141, ओबीसी की 137। यहां पर भी ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है वो ओबीसी और जनरल से कम गई हुई है। एसटी की बात करें तो 115 और एससी की बात करें तो 123 नंबर गई हुई है और OH की 99 और HH की 63। ये आपके जो mechanical और electrical की जो कट ऑफ होती है वो हमेशा civil इंजीनियरिंग से ज्यादा जाती है, जिसका रीजन है नंबर ऑफ वैकेंसी और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बहुत ज्यादा होते हैं दोनों ब्रांचों की मिला के। इसमें mechanical और electrical के जो स्टूडेंट हैं वो अट्ठारह स्टूडेंट लिए गए हैं। अब सबसे बड़ी जो मेन चीज है वो क्या है आपके लिए, वो क्या है कि आपकी जो पेपर सेकंड है वो कब होने वाला है और मार्क्स कब आने वाले हैं। तो देखिए क्या कह रहा है कि जो आपका पेपर सेकंड का जो शेड्यूल है वो आपका जल्दी ही वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा। आप रेगुलर मोड में देखते रहिए। शॉर्टली का मतलब जल्दी ही आपके पेपर सेकंड की डेट आने वाली है। इसके साथ साथ जो आपकी फाइनल आंसर की है, यानी कि जो आपकी कोई क्वेश्चन की गलती थी उसको रिमूव करने के बाद जो आपने ऑब्जेक्शन दिए थे उसके बाद जो आपकी फाइनल आंसर की है वो 7 जुलाई 2021 को इससे एक महीने तक, यानी कि 7 अगस्त 2021 तक ये आपकी क्या है फाइनल आंसर की अपलोड रहेगी। कहां पर? आयोग की वेबसाइट पर, आयोग की वेबसाइट पर। इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं कि जो हमारे मार्क्स हैं क्वालिफाइंग स्टूडेंट और नॉन क्वालिफाइड स्टूडेंट दोनों के मार्क्स कब तक आने वाले हैं। आप सभी स्टूडेंट के जो मार्क्स मार्क्स हैं वो 7 जुलाई 2021 को आ जाएंगे और 31 जुलाई 2021 तक ये अपलोड रहेंगे। आप सभी स्टूडेंट अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड यूज करके अपने जो नंबर है वो बहुत आसानी से देख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी स्टूडेंटों को यह जानकारी मिल गई होगी कि आपकी कट ऑफ कितनी है, आपके पेपर सेकंड कब होने वाला है, अभी उसकी डेट आने वाली है कुछ ही दिनों बाद। इसके साथ साथ आपकी फाइनल आंसर की कब आने वाली है, उसके बाद आपके जो मार्क्स हैं वो कब आने वाले हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।